भैया जी कहीं मैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत हृदय से आभारी हूं। काशी ना आए, वाराणसी ना आए तो बात बनती नहीं है। बात इसलिए नहीं बनती है कि आराध्य के आराध्य वहां रहते हैं, इसलिए नहीं। बात इसलिए कि जो आपकी वाणी से निकलता है वही ब्रह्म वाक्य होता है। तो आज यहां आऊं आया हूं, इसके बाद सीधे गाड़ी जो है पहुंचेगी ayodhya. तो ayodhya से पहले जो आना था वो तो काशी ही आना था। तो राम के आराध्य की नगरी ना आता तो बात अधूरी रहती। वृंदावन से चला ब्रज क्षेत्र से, शंकर महाराज जी, शंकर वृंदावन से चला ब्रज क्षेत्र से अवध पहुंचा, अवध से संगम तक डुबकी लगा के सीधे काशी वाराणसी। आप सब लोगों से बातचीत का सिलसिला जोड़ेंगे, लेकिन आज एक खास बात भी कहनी है आपसे। ये जो बड़ी स्क्रीन आज लगी है आपके सामने, इसमें कुछ खास होने वाला है। और खास ये है, ये अगर मैं बता दूं तो फिर वो खास नहीं। मैं मेहमानों से पहले तारुफ करा दूंगा, परिचय करा दूंगा आपका, लेकिन उस खास के बारे में आपको गिनती गिननी पड़ेगी। और जब आप गिनती गिनेंगे तो उसके बाद फिर आपको पता चलेगा। आज की सभा में बहुत अलग अलग विभिन्न विभिन्न क्षेत्र के लोग बैठे हैं। मैं उन सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं जो आज हमारे एडवोकेट भी हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने वॉक किया है रैंप पे, वो मौजूद है, कि जो फैशन इंडस्ट्री से हैं, बहुत सारे लोग। मैंने तो कहा ना, काशी ना आता तो मामला बनता नहीं, वाराणसी इसीलिए आए हैं। अरे ऐसे ना देखो भाई, नाराज हो क्या हमसे? क्या नाम है भाई?
आशीष गुप्ता है, आशीष नाम है,
आशीष। आशीष जी क्या काम करते हैं?
मोबाइल शॉप है।
मोबाइल शॉप है, वाह, कम्युनिकेशन के आदमी हैं आप। बातचीत करूंगा, लेकिन सबसे पहले परिचय करा देता हूं जो मेहमान आज हमारे साथ मौजूद हैं। अतहर जमाल लारी साहब समाजवादी पार्टी का पक्ष रखने के लिए मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आली जो हमारे साथ शो, शो में शरीक हुए, बहुत हृदय से आभारी हूं, thank you so much. Dharmendra Singh ji प्रदेश प्रवक्ता हैं भी, आगे बोले या भैया जैसे तुम जैसा, जैसा तुम्हारी इच्छा हो वैसे बताओ हमें। धर्मेंद्र सिंह जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। राघवेंद्र चौबे जी कांग्रेस का पक्ष रखने के लिए मौजूद हैं। लगाओ तो पूरा लगाओ, वरना ना लगाओ, इनके लिए भी लगाओ। वकील साहब है ना, आप तो एडवोकेट हैं। हुजूर आली, मेरी तालाब में सब सारे लोग पानी पीते हैं, एक नहीं पानी पी सकता, या तो एक के लिए नहीं या फिर सबके लिए, बराबर चलेगा मामला। बहुत बहुत शुक्रिया। संतोष जी आज हमारे साथ मौजूद हैं, ज्ञानवापी केस के पैरोकार हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। सुभाष नंदन चतुर्वेदी जी मौजूद हैं, आप भी ज्ञानवापी केस के वकील हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। आज हमारे जब मैं जा रहा था, घूम रहा हूं जगह जगह, तो साधु संत समाज से भी हमारी भेंट हो रही है, मुलाकात हो रही है। और आज विशेष तौर से जो हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं, जो यहाँ पे आसीन हैं पद गरिमा के साथ, मैं उनका यहाँ पे अभिनंदन करता हूं। उनका नाम है स्वामी नरेंद्रानंद सरस्वती जी। आप सुमेरु पीठ के शंकराचार्य हैं। मैं आपको दंडवत प्रणाम करता हूं जी, बहुत बहुत शुक्रिया। साध्वी गीतांबा पीर जी हैं, प्रमुख है पीताम्बरा मठ से, मैं आपका भी अभिनंदन करता हूं। आप इस ठंड में भी आपने मेरे लिए समय निकाला, मैं बहुत आभार। मैंने सोच रहा था कि मुस्कुराएंगे कि नहीं मुस्कुराएंगे आप, लेकिन हमने मुस्कुरा दिया कि यानी अब थोड़ी सी तो मामला बढ़िया बन जाएगा। Thank you so much. और वो जो तमाम सारे मेहमान मौजूद हैं, मैं उनसे भी धीरे धीरे आपका तारुफ कराऊंगा। सत्तावन हो गया, दो मिनट और है, मैं आपसे बात कर लूं, उसके बाद फिर मैं आपको बातचीत का वो जो मैंने बताया गिनती गिनना है, और आज देखता हूं उल्टी गिनती कौन जल्दी अच्छी अच्छी गिनता है। क्या नाम है भैया?
दीपक।
खड़े हो दीपक, क्या काम करते हैं?
सर मेरा चाय का बिजनेस है,
चाय का बिजनेस है, तो चाय की दुकान है या चाय की पत्ती की?
आ, चाय पत्ती की दुकान है।
आ! काशी में नहीं पैदा हुआ तो क्या समझदारी नहीं है क्या मेरे पास? जैसे इन्होंने कहा, मैंने समझ गया ये चाय पत्ती की दुकान होगी। तो भैया कुछ बोलना है?
आ, सर आ, मैं यही कहना चाहूँगा, आज जिस भी जिस मुद्दे भी चर्चा हो रही है आ, सभी पक्ष में ही हो आ, और बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे कि हमारे काशी नगरी में आप आए और आकर जिस मुद्दे पे चर्चा होगी, राम नगरी है, अयोध्या नगरी है, काशी नगरी है और जहाँ महादेव की नगरी है, अगर यहाँ आप आए हैं तो आपको आपको भी जो है कि आपका आपको हम साक्षात नमन करते हैं।
हाँ हाँ आ, बस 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 बस, इससे ज्यादा नहीं। जी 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 जी। और जनाब आप?
साकिब भारत, साकिब भारत।
शाकिब जी, शाकिब भाई, आपका राम के बारे में क्या कहना है?
बहुत ही खुशी की बात है कि बहुत वर्षों का जो झगड़ा था वो समाप्त होता दिख रहा है।
आ! शाकिब भाई कहते हैं कि जो बरसों का जो झगड़ा था वो खत्म होता दिख रहा, और बात में और आगे अगला सेंटेंस,
राम हमारे देश के आदर्श हैं और शांति के प्रतीक है। हमें लगता है कि अब देश जो शांति के रास्ते पर चलेगा और जो गंगा जमुनी तहजीब वो दिखेगी।
आ ये सिर्फ यहां ही हो सकता था, काशी से ही कहा जाता। शाकिब भाई, मेरा मन गदगद है, अभिनंदन इसलिए नहीं क्योंकि ये वाक्य सुने, इसलिए क्योंकि आपने कहा कि जो हमारा देश का जो गंगा जमुनी संस्कृति है वो दिखेगी, आगे बढ़ेगी। मैं जरूर आपसे बातचीत के सिलसिले को आगे ले जाऊंगा। जी उनसठ हो गया, मेरे पास आवाज आई उनसठ हो गया। वकील साहब तो कल भी हुआ था उनसठ, लेकिन आज क्या खास है?
महत्व है।
हैं?
आज आपकी उपस्थिति और ये जो आपने रिदम बनाया है वो उल्टी गिनती का हम लोग इंतजार कर रहे हैं।
हाँ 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 आ!
तो आज देखता हूं कि काशी उल्टी गिनती कैसे गिनती है, और मैं भी इंतजार में हूं जी। तो दस, आठ, सात, छह, पांच, चार, तीन, एक। आ! तो क्या तो क्या खास है? मैं चलता हूं, घड़ी की सुई छह, और ये देखिए खास।
बोलो सियावर रामचंद्र की।
प्रणाम सिया राम किया विश्व कल्याण, बोलो राम सिया राम सिया राम। प्रणाम सिया राम किया विश्व कल्याण, बोलो राम सिया राम सिया राम।
आया खुशियों का दिन सुहाना, लौटा है अपना रामा, ayodhya फिर से सजा।
सुनो हो रहा है ये हल्ला, बैठेंगे राम लल्ला फिर वहाँ।
हर घर हर दर पे दिया तू जला दे, जल थल सरहद पे भगवान लहरा दे।
आया है छाया है मन में समाया है,
यहाँ भी वहाँ भी जाए तू जहाँ भी गूंजे एक नाम। पल पल में युग युग में हर क्षण में राम, हर तन में हर मन में कण कण में राम।
पल पल में युग युग में हर क्षण में राम, हर तन में हर मन में कण कण में राम। राम सिया राम किया विश्व कल्याण, बोलो राम सिया राम सिया राम। राम सिया राम किया विश्व कल्याण, बोलो राम सिया राम सिया राम।
इस दिन के इंतजार में दशकों से ये आंखें तरस गई, आएगा ये तो विश्वास था, अब जो तू यहाँ लौटा है।
स्वागत गान गाए जिसके लिए,
मन में करुणा जिसके हाथ में है।
जीते भी मरते भी काम काज करते भी, सुख में दुख में हर एक मुख में कर जाए कि नाम। पल पल में युग युग में हर क्षण में राम, हर तन में हर मन में कण कण में राम।
पल पल में युग युग में हर क्षण में राम, हर तन में हर मन में कण कण में राम। राम सिया राम किया विश्व कल्याण, बोलो राम सिया राम सिया राम।
राम सिया राम किया विश्व कल्याण, बोलो राम सिया राम सिया राम। जय जय
राम किया विश्व कल्याण, बोलो राम सिया राम सिया राम।
बोलो
आया खुशियों का दिन ये सुहाना, लौटा है अपना ये रामा,
ayodhya फिर से सजा।
राम सिया राम किया विश्व कल्याण, बोलो राम सिया राम सिया राम, बोलो राम सिया राम किया विश्व कल्याण, बोलो राम सिया राम सिया राम। सुनो हो रहा है ये हल्ला, बैठेंगे राम लल्ला, फिर वहाँ राम सिया राम किया राम सिया राम, बोलो राम सिया राम सिया राम, राम सिया राम किया विश्व कल्याण, बोलो राम सिया राम सिया राम।
ओ! वाराणसी में वा, वाराणसी में लॉन्च होते ही News eighteen नेटवर्क का ये सॉन्ग आपकी जुबान पे चढ़ गया। क्या है सॉन्ग जरा बताइए। ना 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 ना, अभी मजा नहीं आया भाई, एक बार जरा लय में बताइए क्या है गाना।
राम सिया राम सिया राम, राम सिया राम किया विश्व कल्याण, बोलो राम सिया राम सिया राम, राम सिया राम सिया राम सिया राम, राम सिया राम सिया राम।
हाँ अप्पा जी, मुझे मालूम है आज आप इंतजार कर रहे होंगे भैया जी मैं आज ये क्या हुआ। आज ये होना ही था, जब ayodhya से पहले मैं काशी में पहुंचा हूं तो कुछ तो नया होना ही था। लेकिन उधर ayodhya में हमारे सहयोगी मौजूद हैं, मैं उनके पास जाऊंगा, फिर वापस यहीं लौटूंगा, फिर आपसे बात का एक सिलसिला जोड़ूंगा जो रोज शाम को मैं जोड़ता हूं। मुझे मालूम है थोड़ी देर आपको पोस्टर अपना लपेटना पड़ेगा, मैं बात के बाद में आपके सारे पोस्टर देखूंगा, लेकिन सबसे पहले सीधे पंकज के पास चलूंगा जो सरयू के तीरे ayodhya में मौजूद हैं, तो यहां के आराध्य से वहां के आराध्य तक। जी पंकज।
प्रतीक, कमाल कर दिया आपने। देखिए, आप भगवान राम के आराध्य भगवान शिव की नगरी काशी में है, तो मैं ram lalla की नगरी ayodhya में हूं और इतना सुंदर उपहार आपने अभी दिया है News eighteen India का ये ram lalla का गीत, जो एक्सक्लूसिव गीत जो आ, आपने अभी सुनवाया है, उससे यहाँ पर तमाम जो लोग हैं ayodhya में वो जय श्री राम जय श्री राम की गूंज अब आपको सुनाई देगी।
जय श्री राम,
जय श्री राम, राम सिया राम सिया राम सिया राम, राम सिया राम सिया राम, राम सिया राम सिया राम सिया राम,
जय श्री राम, राम सिया राम सिया राम सिया राम,
हे राम सिया राम सिया राम सिया राम, राम सिया राम सिया राम जय राम, राम सिया राम सिया राम सिया राम,
राम सिया राम सिया राम सिया राम,
राम सिया राम सिया सिया राम राम सिया राम जय राम जय सिया राम।
और हमारे साथ ayodhya वासी हैं। राम सिया राम सिया राम सिया राम, राम सिया राम सिया राम सिया राम। एक बार जरा ayodhya भी दिखा दे, भगवान राम की नगरी दिखा दे कि किस तरह का ये गाना, आप एक बार जरा अगर जोर से बोलें।
राम सिया राम सिया राम सिया राम, राम सिया राम सिया राम सिया राम,
राम सिया राम सिया राम सिया राम,
राम सिया राम सिया राम सिया राम,
राम सिया राम सिया राम सिया राम, राम सिया।
मजा नहीं आ रहा, जरा डांस भी हो जाए थोड़ा सा अगर आप बाहर निकल कर आए तो।
राम सिया राम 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 राम
राम सिया
राम सिया राम राम सिया
राम सिया राम सिया राम,
राम सिया राम सिया राम सिया राम,
राम सिया राम।
तो आप देख सकते हैं प्रतीक, राम सिया राम की गूंज यहाँ ayodhya में भगवान ram lalla की नगरी में, जैसा कि काशी में आपने दिखाया वैसा ही। तो राम सिया राम सिया राम सिया राम,
राम सिया राम सिया राम सिया राम,
प्रणाम सिया राम सिया राम सिया राम,
प्रणाम सिया राम सिया राम सिया राम,
राम सिया राम सिया राम सिया राम, राम सिया राम सिया राम सिया राम, प्रणाम सिया राम
सिया राम सिया राम,
प्रणाम सिया राम सिया राम सिया राम,
प्रणाम सिया राम प्रिया
राम सिया राम,
राम सिया राम
राम सिया राम,
प्रणाम सिया राम सिया
सिया राम सिया राम सिया राम राम सिया राम सिया राम सिया राम
सिया राम सिया राम सिया राम,
प्रणाम सिया राम सिया राम सिया राम।
तो आप देख रहे हैं प्रतीक कि किस तरह से ये जो नया गीत News eighteen India पर ram lalla के लिए तैयार हुआ, उसको लेकर ayodhya वासियों में कितना जबरदस्त उत्साह है। जैसा उत्साह काशी में है वैसा ही ram lalla की नगरी ayodhya में भी है। Prateek,
Thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया। कल आपसे मुलाकात वहीं सरयू के तट पर होगी और मैं आज यहाँ गंगा के तट पर मौजूद हूं और गंगा जल लेके अभिषेक के लिए वहां पे निश्चित तौर से और निश्चित समय पर मैं कल वहां पर पहुंच जाऊंगा। बहुत बहुत शुक्रिया,
राम सिया राम सिया विश्व कल्याण हो, राम सिया राम सिया राम, बोलो राम सिया राम सिया राम सिया राम।
सुहाना लौटा है अपना रामा, ayodhya फिर से सजा।
बहुत बहुत शुक्रिया। ये नाम प्रणाम सिया राम आते ही काशी में तो कम से कम मैं कह सकता हूं कि जुबानों पर रट गया, लेकिन ये इसको लिखने वाले, रचने वाले, इसको संवारने वाले म्यूजिक से वो सब मौजूद हैं। तो जानना तो पड़ेगा ना कि वो लोग कौन कौन मौजूद हैं। तो मैं चाहूंगा कि हमारे स्क्रीन पर वो गेस्ट जहां पे सामने नजर आए तो बातचीत का एक सिलसिला बहुत अच्छी तरह से हम उनसे जोड़ सकें। बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे दिख रही है श्रीनिधि घटाटे दिख रही हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे सिद्धार्थ और सोमल साहब दिख रहे हैं, बहुत बहुत स्वागत है। और हमारे साथ अक्षय गुप्ता जो कि गीतकार हैं वो भी जुड़ रहे हैं, बहुत बहुत स्वागत है। मैं यहाँ पे काशी में मौजूद हूँ और आपको बस एक बार अंदाजा लगाना, मैं जरा सा एक लाइन बोलता हूं और जैसे ही मैं एक लाइन बोलता हूं सामने काशी में तमाम सारे लोग जो मौजूद हैं उसको गुनगुनाने लगते हैं।
क्या बात है।
सिया राम किया विश्व कल्याण, राम सिया राम सिया राम, राम सिया राम किया विश्व कल्याण, बोल राम सिया राम सिया राम, राम सिया राम किया विश्व कल्याण, बोलो राम सिया राम सिया राम।
आ! मैं सबसे पहले तो इसको रचने वाले जो हैं, इसको जो लिखने वाले हैं, उनको प्रणाम करना चाहूंगा। हालांकि पूरा टीम वर्क होता है किसी को कंपोज करना, किसी गीत को कंपोज करने के लिए, लेकिन ये लाइन इतनी सुंदर है कि कैची लाइन जिसको लोग ढूंढते रहते हैं मुंबई में, कि वो कैची लाइन क्या होगी, कैच लाइन क्या होगी, वो यकीनन वो जो कैच लाइन आपने जोड़ी है, मैं सबसे पहले वहीं जाना पाऊंगा। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much. ये गाना आते ही यहाँ पे लोगों के दिमाग, दलो दिमाग पे छा गया। जी मैं आपसे जानना चाहता हूं, ये दिमाग में कैसे जब रच रहे थे तो किसकी मूर्ति सामने थी और क्या दिमाग में चल रहा था?
ये तो साहब बहुत आसान काम था, क्योंकि जो जहन में था वो शब्दों में बाहर आ गया कि प्रणाम सिया राम बोलो, विश्व कल्याण बोलो, राम सिया राम सिया राम। तो वो जो विश्व कल्याण करने वाला शख्स है उसको तो पूरे विश्व को प्रणाम करना चाहिए। तो इसको सिर्फ मीटर में बिठाना, जो कि सिद्धार्थ जी और सौमिल जी ने कमाल का बनाया था, वो बिल्कुल मन से जो पहला शब्द निकला वो यही निकला, तो लिख दिया।
एक्चुअली जब हम कंपोज कर रहे थे हमें एक ऐसे एक चांट जैसे कुछ चाहिए था जो मतलब कंटिन्यूअसली पूरे गाने के थ्रू चले।
कि कंपोज करने में इतनी सरल धुन बनाई है, इतनी सरल धुन आपने बनाई है और इतनी कहना चाहिए क्या कि एकदम से एकदम से लोगों के दिलो दिमाग में छा जाती है। तो मैं ये जानना चाहता हूं जी, आप कुछ कह रहे थे?
हाँ हाँ, मैं वही कह रहा था कि we wanted something जो एक चांट की तरह you know continuously गाने में स्टार्ट टू एंड आते रहे, जो एक मेलोडी ना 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 ना, ऐसे एक रफ मीटर मैंने अक्षत भाई को बोला था और फिर उन्होंने तुरंत लिख दिया।
ना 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 हाँ हाँ
सौमिल और मैं जब इसे कंपोज कर रहे थे तो हमें एक, एक चांट की तरह we wanted something जो पूरा चले, and he came out with those beautiful lines.
और हमें यही चाहिए था कि कुछ सिंपल हो जो एक एक गाते गाते लोगों को ट्रांस में लेके जाए।
जी बिल्कुल। और जो इस तमाम सारे उपक्रम को, लिखे हुए गीत को, म्यूजिक में ढले हुए गीत को जो आप तक लेके आए, मैं उनसे तरफ मुखातिब होना चाहता हूं। श्रीनिधि, मैं जानना चाहता हूं जब आप गा रही थी तो आपके अंतरात्मा में और मन में और क्या चल रहा था कि ये गीत है, ये प्रसाद है, या वो गिलहरी जिसने अपना योगदान दिया था, वो लोग आज इसकी बड़ी चर्चा करते हैं, आपके दिल दिमाग में क्या चल रहा था?
Uh, मुझे जब uh, ये गाने का मौका मिला तो मुझे इतनी खुशी हुई। और uh, जब हम भगवान श्री राम के लिए जब मैं गा रही और uh, से, uh, सबसे पहले मैं धन्यवाद करना चाहूंगी uh, uh, सिद्धार्थ सौमिल का और अ, अक्षत का, अक्षत जी का भी, क्योंकि इतनी खूबसूरती से उन लोगों ने कंपोज किया है, लिखा है, और मुझे ये इतना खूबसूरत गाना गाने अ, की का मौका मिला, तो I am really really thankful. और अ, ये हम सभी सभी लोग सिर्फ गाते रहेंगे, राम सिया राम किया विश्व कल्याण।
बिल्कुल ऐसे ही गाते रहें, गुनगुनाते रहें और बाईस तारीख को जो हम सारे लोग पहुंच रहे हैं, ये जो आपका प्रयास है वहां तक पहुंचे। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much. जो टीम है और News eighteen नेटवर्क का ये जो एक पूरे पूरे कहना चाहिए जो गिलहरी की बार बार बात की जा रही है कि एक योगदान है, तो ये News eighteen नेटवर्क की तरफ से ये एक गिलहरी योगदान है जो आज यहां पे प्रस्तुत किया गया यहां वाराणसी में तमाम लोगों के सामने। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much, thank you so much.
बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी। मैं एक बार, अगर आप कहें, आपकी इजाजत हो तो मैं एक बार और सुना दूं इसको, सुना दूं? आ, जनता कितनी प्यारी है, तो एक बार और सुना दीजिए।
बोलो सियावर रामचंद्र की। प्रणाम सिया राम किया विश्व कल्याण, बोलो राम सिया राम सिया राम, राम सिया राम किया विश्व कल्याण, बोलो राम सिया राम सिया राम।
आया खुशियों का दिन सुहाना, लौटा है अपना रामा, ayodhya फिर से सजा।
सुनो हो रहा है ये हल्ला, बैठेंगे राम लल्ला फिर वहाँ।
हर घर हर दर पे दिया तू जला दे, जल थल सरहद पे भगवान लहरा दे।
आया है छाया है मन में समाया है,
यहाँ भी वहाँ भी जाए तू जहाँ भी गूंजे एक नाम। पल पल में युग युग में हर क्षण में राम, हर तन में हर मन में कण कण में राम।
पल पल में युग युग में हर क्षण में राम, हर तन में हर मन में कण कण में राम। राम सिया राम किया विश्व कल्याण, बोलो राम सिया राम सिया राम, राम सिया राम किया विश्व कल्याण, बोलो राम सिया राम सिया राम।
इस दिन के इंतजार में दशकों से ये आंखें तरस गई, आएगा ये तो विश्वास था, अब जो तू यहाँ लौटा है।
स्वागत गान गाए जिसके लिए, मन में करुणा जिसके हाथ में है। जीते भी मरते भी काम काज करते भी, सुख में दुख में हर एक मुख में कर जाए कि नाम। पल पल में युग युग में हर क्षण में राम, हर तन में हर मन में कण कण में राम।
पल पल में युग युग में हर क्षण में राम, हर तन में हर मन में कण कण में राम। राम सिया राम किया विश्व कल्याण, राम सिया राम सिया राम, राम सिया राम किया विश्व कल्याण, राम सिया राम सिया राम।
जय जय
जय श्री राम।
राम सिया राम
आ! बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मेरा साथ दिया। अब मेरी जिम्मेदारी है कि मैं आपका साथ दूं। यकीन मानिए, जो ये पांच साल वाले नहीं हैं, जो आपसे कुछ कहा करा कुछ, ऐसा नहीं। जो मैंने कहा वो मैं मैंने आपसे पूछा था ना, यकीनन मैं आऊंगा। वो तमाम सारे लोग, मैं भैया जी कहीं स्टार्ट करता हूं, वो तमाम सारे लोग जो यहाँ मौजूद हैं उनका सबसे एक बार फिर से अभिनंदन करता हूं। समाजवादी पार्टी से मैं सबसे पहले आपके पास आता हूं कि सारा माहौल राममय है, सारे लोग राम की जय जयकार कर रहे हैं। आपकी तरफ से विरोध का स्वर आता है तो लोग कहते हैं कि आखिर क्यों विरोध हो रहा है, क्यों विरोध करते हैं। जी मैं आपके पास भी आता हूं। जी
है राम के वजूद पे हिंदुस्तान नाज, हिंदुस्तान राम के वजूद पे हिंदुस्तान को नाज है और राम हमारे इमामुल हिंद है।
क्या और एक बार, हाँ, वाह क्या बात है।
हमारा कोई विरोध नहीं है।
तो ये बीजेपी वाले,
बीजेपी राजनीति कर रही है,
आ! देखो मैंने वादा किया था कि लौट के जल्दी आएंगे, आ गया। अब वो जो देवता आते हैं वो आ गए हैं, अब मेरे ऊपर आ गए हैं, आ गए हैं, आ गए। बोले ये बीजेपी वाले राजनीति करते हैं। परेशान ना होइए, मैं आऊंगा आपके पास। तो बीजेपी वाले राजनीति किस लिए करते हैं? भाई मंदिर बन रहा है, प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, इसमें कौन सी राजनीति है?
ठीक है, स्वागत करते हैं। राम मंदिर बना, सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया उसको हमने माना, लेकिन दो हज़ार चौबीस लोकसभा का चुनाव जीतने के लिए और समय से पहले प्राण प्रतिष्ठा कराई जा रही है। और एक लेटर आया गोविंद देव गिरी महाराज की तरफ से गणेश्वर शास्त्री जी को और उनके भाई को कि आप फरवरी के पहले जनवरी में शुभ मुहूर्त निकाल दें, इसलिए कि दो हज़ार चौबीस का लोकसभा का चुनाव था और उसके बाद में निकलता तो भाजपा इसका राजनीतिक फायदा।
आ! करो तो मुश्किल, ना करो तो मुश्किल, बड़ा मुश्किल है। लेकिन राजनीति, चचा कहा उतनी दूर खड़े हो, पास आओ ना, पास आ जाओ चाचा, इधर आगे आओ ना, दे, दे, दिखा, अरे आगे आओ चाचा, हाँ बस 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 बस, ठीक है, तसल्ली मिल गई, तस्कीन आ गया मुझे। हाँ खड़े रहो चुपचाप, चुपचाप खड़े रहो। बस चाचा दिखाने जब तक चेहरा न दिख जाए मजा नहीं आता मुझको।
हाँ, करे तो मुश्किल, ना करे तो मुश्किल। आप राजनीति इसलिए कर रहे हैं क्योंकि चौबीस का चुनाव है, इसलिए मुहूर्त भी आपने जल्दी निकाल लिया। जनाब ने फरमाया, मैं आ रहा हूं कांग्रेस आपके पास आ रहा
देखिए, चुनाव राजनीति अपनी जगह होती है। आज पाँच सौ साल का इंतजार, प्रतीक्षा खत्म हुई और ये भगवान राम का ऐसा शुभ घड़ी आई है। सनातन परंपरा में आज शायद यह मुश्किल घड़ी है जब पूरा विश्व, पूरा भारत नहीं, पूरा विश्व इस दिन की प्रतीक्षा कर रहा था। आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में, आदरणीय योगी जी के नेतृत्व में हृदय से वह राम की प्रतिष्ठा कर रहे हैं, भगवान राम की। आज ये शुभ घड़ी हम काशी में हैं कि भगवान राम इस समय ayodhya में वहां प्रतिष्ठा।
हूं। बड़ा अच्छा चल रहा था, लेकिन जैसे ही दो नाम लिए इन्होंने, उन्होंने कहा देखो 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 देखो, बस यही से राजनीति शुरू हो गई। वो जो दो नाम लिए आपने, बस वहीं से लोगों ने कहा कि भाई क्यों, ये तो सुप्रीम कोर्ट से चल रहा था, है ना जनाब? हाँ, मुझे मालूम था आपके, आपने जैसे ही मेरी आंखें मिली आपसे, मुझे समझ में आ गया कि आपके दिमाग में सवाल क्यों कौंधा और कितना कौंधा। जी
नहीं, निश्चित रूप से देखिए, जैसा हमारे लाली साहब ने कहा है, बताया है, सुप्रीम कोर्ट के निर्णय पर राम मंदिर बन रहा है, उसमें राम जी की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है।
हाँ हाँ
मुझे लगता है कि शायद ही हिंदुस्तान का कोई व्यक्ति दुखी होगा, लेकिन आपको इनके भी सवालों का जवाब देना होगा।
हाँ
और इसके साथ साथ ही राम मंदिर की आड़ में आप हिंदुस्तान में बढ़ रहे बेरोजगारी की संख्या को, भ्रष्टाचार की संख्या को और लोगों के सामने आ रही अप्रत्याशित रूप से महंगाई की समस्या से आप बच नहीं सकते हैं। आपको उसकी जवाबदेही के लिए जनता ने चुन करके दिल्ली और उत्तर प्रदेश की कुर्सी पे बैठाने का काम किया है। राम मंदिर सुप्रीम कोर्ट के निर्णय पे बना, हिंदुस्तान के एक एक लोगों ने उसका स्वागत किया और जो बन पड़ सक, हो सकता है सब लोग कर रहे हैं।
हाँ।
ठीक है, डेट इन्होंने निर्धारित किया है, लेकिन मुझे लगता है कि हर गोस्वामी तुलसीदास जी ने बहुत पहले लिख दी, आपके यहाँ साथियों ने भी कहा, लेकिन दो बात रखता हूं। एक, सिया राम मैं सब जग जानू, करो प्रणाम जोर जुग पानू, मतलब सबके अंदर राम के अंश है। दूसरा, जो मोदी जी के ऊपर कहीं से सूट नहीं पड़ता है, रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर बचन न जाए, लेकिन मोदी जी के साथ जस उल्टा है, जो कहते हैं उसको कतई नहीं।
आ! मैं बड़ी देर से सोच रहा था इनका वाक्य खत्म होने वाला है, मोदी जी क्यों नहीं आए? मैंने मुझे बड़ा ताज्जुब लग रहा था कि कांग्रेस अपनी बात कहे और मोदी जी तुरंत ना आ जाएं, तो मुझे लग रहा था कितनी देर में आएंगे, लेकिन ठीक उनसठवें सेकंड में आ गए मोदी जी, आ गए, तुरंत आए मोदी जी। बड़े ध्यान से आप बैठी हुई हैं, अच्छा लग रहा है ये बस यूं ही जबरदस्ती, मतलब कि किसी ने बोल दिया था आना है तो आप आ गई। हाँ जी,
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। आज जो इंतजार
तो खड़े हुए फिर अच्छा लगेगा मुझे भी।
आज जो इंतजार हमारा खत्म हुआ है, एक और इंतजार रहेगा ज्ञानवापी का, उसका भी ऐसे इंतजार।
आ!
और आप तो बहुत मगन हो गए, मैं देख रहा था बहुत मगन हो गए, खड़ी हुई है। क्या नाम है आपका?
मैं मिसेस बनारस प्रियंका मिश्रा हूँ, दो हज़ार तेईस विनर जूनियर कैटेगरी। और राम,
अच्छा हाँ, तो, तो बाकी लोग सारे लोग सारे ताली बजाइए जरा, कस के जोरदार स्वागत करिए इनका। बहुत बहुत स्वागत है, आप हमारे शो में आई और मुझे मेरा ये सौभाग्य कि आप यहाँ पे मौजूद हैं। कुछ कहना चाहती हैं?
बिल्कुल, श्री राम भगवान का मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा भी होने वाला है बाईस तारीख को। हम अपने दियों से घर को, घाटों को सब दिवाली के रूप में सजाएंगे, वैसा मनाएंगे।
तो लोग तो कह रहे हैं कि दिवाली दो, साल में दो दो बार कैसे होगी?
जब राम भगवान का प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है तो दिवाली क्यों नहीं बनेगी?
आ! बोले जब प्राण प्रतिष्ठा, कभी भी बैठे हैं, कभी बार लोग बैठे हैं, बोले जब प्राण प्रतिष्ठा हो रही है तो दिवाली दो बार क्यों, चार बार भी हो सकती है। क्यों जनाब, क्या नाम आपने बताया था?
साकिब।
शाकिब भाई, मैं आपसे एक सवाल पूछ लूं, बेझिझक पूछ लूं, आप दिया जलाएंगे?
हाँ हाँ बिल्कुल, पक्का।
पक्का? आ! हाँ जी,
हिंदू मुस्लिम ईसाई आपस में है भाई भाई, आज इस नाम पे इनको स्वागत करना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से।
आ, अंदर आइए जल्दी से, जल्दी पहनाइए इनको माला।
आज मेरे।
अरे राजीव, जल्दी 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 जल्दी। और आपके काम की बात, आपके काम की बात वहां आपको मैं उनहत्तर हजार आपको वहां भी मिला, वृंदावन में भी, प्रयागराज में आपके लोगों ने कहा ठंड में बैठे हैं, बड़े समय से प्रतीक्षा में है कि न्याय हो। सहानुभूति पूर्वक मैं कहना चाहता हूं, बहुत न्यायप्रियता के साथ इनकी बात सुनी जानी चाहिए, जरूर सुनी जानी चाहिए। बार बार कहता हूं, बारंबार कहता हूं, लगातार कहता हूं। जी, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम रेनू सिंह है।
रेणु जी, न्याय हो आपके साथ। और जो मैं काशी से लेके जा रहा हूं ayodhya, वो सुंदर छवि आपकी है। अंदर आइए ना, आपको गदा भी मिल गई।
हाँ हाँ गदा भी मिल गई। ये प्रेम है काशीवासियों का।
क्या नाम हो गया?
साकिब भारत।
शाकिब। शाकिब भाई को गदा भी मिली है, रामचंद्र जी का तस्वीर भी मिली है, और ये भारत का जो अभिमान है, स्वाभिमान है, जो आभा मंडल है, वो भी मिला है आपको। ये सिर्फ इसलिए नहीं, ये सिर्फ इसलिए नहीं कि ये इतर धर्म से कोई बात है। मैंने बार बार कहा, जिस बात से इन्होंने शुरुआत की थी वो शेर से, मैं वही फिर से कोट करता हूं, रुकिए, मैं फिर से वही कोट करता हूं, और वो ये कहता हूं कि अगर देश का कोई एक लोकनायक, मैं क्षमा चाहता हूं शंकराचार्य के सामने कोई बात कह रहा हूं, देश का कोई अगर एक लोकनायक होगा, आप मत कहिए, आप मानते हैं तो अच्छी बात, नहीं मानते तो ना मानिए नबी, लेकिन मैं एक बात तो कहता हूं, इस देश का नायक अगर कोई है और वो सुमंगल है, और नायक है तो वो है ही सुमंगल, तो वो एक ही है, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम, उसके अलावा कोई नहीं। हमारी पहचान वही है।
और जब मैं राम राज्य कहता हूं, और जब मैं मैं जैसा समझता हूं राम राज्य, उसका मतलब यह हुआ कि सबके साथ न्याय और समदृष्टा, समदृष्टा अगर है सम, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, हाँ हाँ मुझे मालूम है मालूम है, तो स, हाँ, रुक जाओ, मुझे मालूम है, एक मिनट चुप रहेंगे, अपना के पेट भर जाए बस। मैं जब अक्सर शो करता हूं, मुझसे लोग पूछते हैं प्रतीक जी आप एक बात नहीं उठाते। मैंने कहा कौन सी बात नहीं उठाते? ओल्ड पेंशन वालों की बात नहीं उठाते। मैं कह देता हूं ओल्ड पेंशन होनी चाहिए वकील साहब, होनी चाहिए, जरूर होनी चाहिए। फिर तब तक बगल में खड़ा होता है, कहता प्रतीक जी एक बात आप नहीं उठाते। मैं कहा कौन सी? नौकरी होनी चाहिए। तो मैं कहता हूं पहले नौकरी वाली बात करूं, पेंशन वाली बात मैं कर लूंगा। जी जी जनाब, क्या नाम है आपका? राजेश जी, क्या काम करते हैं?
हम तो स्टेशनरी की दुकान है अपनी, अपना बिजनेस है यहीं सिगरा पे, वही चलाते हैं।
हाँ हाँ कहिए, वो तो मैं पहचान लिया।
हम कुछ कहना चाह रहे हैं। एक संत महोदय, मैं नाम नहीं लूंगा, उन्होंने कहा कि अगर बाईस जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा हुई बिना मंदिर बने, क्योंकि मंदिर शरीर होता है और प्राण प्रतिष्ठा हो गई बिना शरीर के पूर्ण हुए तो अकाल होगा, दुर्भिक्ष होगा। मैं कहता हूं कि गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा रामचरितमानस में कि भाय कुभाय अनख आलसहूं, जपत नाम मंगल दिशि दसहूं। जब जिसका नाम लेने से मंगल होने वाला है उसकी प्राण प्रतिष्ठा करने से कैसे अमंगल हो?
मुझसे मुझसे अक्सर लोग पूछते हैं कि भगवान से पहले, भगवान से भी पहले आप किसकी किसका पूजन करते हैं? तो बड़ा आसान है, आप कह देंगे कि हनुमान जी का। लेकिन मैं अगर किसी को पूजन पहले करता हूं तो गोस्वामी तुलसीदास का। ना तो उनसे ज्यादा कोई ज्योतिष में जान, जानता था, ना कोई उनसे ज्यादा प्रकांड पंडित। इसी इसी काशी ने इसी काशी ने उन्हें बाद में नवाजा भी। तो मैं तो इस बात से जानता हूं। लेकिन हां ठीक है, प्रश्न आपने किया है और मैंने क्यों कहा, क्योंकि आपके पास रामचरितमानस जैसा ग्रंथ मौजूद था, इसलिए आपने आज एक बात कही। और किसके लिए कही, मुझे नाम दोहराना की जरूरत नहीं है, लेकिन शंकराचार्य मौजूद हैं, सुमेर पीठ, अभिनंदन करता हूं और फिर उनके पास जाता हूं। देखिए, एक सामान्य सा व्यक्ति आता है और प्रश्न का जवाब भी देता है। जी
भगवान राम की बाईस जनवरी के प्रतिष्ठा को आधार लेते हुए ईश्वर संहिता, परमेश्वर संहिता, ताजिक नीलकंठी जैसे अनेक ग्रंथों में प्रतिष्ठा का मुहूर्त है।
वाह,
और उसमें कोई भेद नहीं है, न कोई वितंडावाद है। लेकिन कुछ लोग अपने को सुर्खियों में रहने के लिए, चर्चा में रहने के लिए अनावश्यक विवाद, विषाद, भ्रम, झूठ फैलाने का कार्य कर रहे हैं। जहां तक प्राण प्रतिष्ठा का प्रश्न है प्रधानमंत्री को लेकर कि उनको नहीं करना चाहिए, तो यहाँ के आचार्य लक्ष्मीकांत दीक्षित और यज्ञ के जो जजमान हैं नृपेंद्र मिश्रा हैं, वो पूरे कार्य को ayodhya में संपादित कर रहे हैं। प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री या मोहन भागवत या अन्य पदाधिकारी जो हैं, ये वहां भगवान का पूजन कर उसका लोकार्पण करेंगे। इसमें किसी तरह का कोई शास्त्र या धर्म शास्त्रों का कोई भेद नहीं है, न कोई इसमें वितंडावाद है, न कोई विवाद है। और दुनिया की कोई ऐसी ताकत नहीं है कि हाथी चलता है तो भूखते हैं। भगवान रामेश्वरम में भगवान राम ने शिव की स्थापना किया, कोई मंदिर नहीं बना था। दो विधाएं हैं, गर्भगृह बन जाए, दरवाजे खिड़कियां लग जाए, रंग रोगन हो जाए तो प्रतिष्ठा किया जा सकता है, उसमें कोई भ्रम या कोई अशास्त्री नहीं है। एक साल के अंदर परमेश्वर सत्य संहिता ये कहती है, छह महीना, एक साल, तीन साल के अंदर दोबारा उसके शिखर का भी स्थापना हो सकता है। दोनों विधियां।
आ! वकील साहब, बार बार हम आपको उठाते हैं, मैं देखना चाहता हूं घुटने में दर्द तो है कि नहीं है?
नहीं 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 है,
नहीं है ना, बस यही इसी वजह से बार बार उठाता हूं मैं आपको। अब तो कोई संदेह नहीं है।
बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल बाईस तारीख को हम लोग दीपावली मनाने के लिए तैयार हो।
हाँ जी, आ बाईस तारीख को दीपावली मनाने के लिए तैयार है। आपका नाम मैं जानना चाहता हूं।
मेरा नाम सुमन सिंह।
सुमन जी, आप भी मनाएंगी बाईस तारीख को?
ये कहने की बात ही नहीं है, बगैर कहे मेरे ख्याल से पूरा देश उस दिन दिवाली मनाने वाला है।
पूरा देश उस दिन दीपावली मनाने वाला है। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती आरक्षण घोटाले को लेकर तमाम सारे लोग, मुझे कहने दीजिए, बार बार कहता हूं, यहां मौजूद है, उनकी बात सुनी जानी चाहिए, उनकी बात सहानुभूतिपूर्वक सुनी जानी चाहिए। रूही जी आई हैं, उनकी बात सहानुभूतिपूर्वक सुनी जानी चाहिए। बच्चों के साथ न्याय हो और न्याय होता दिखे। जी मैं इधर आया, हाँ अब मैं इधर पूछ लूं यार। अच्छा बोलिए,
जब हम लोग दिवाली मनाते हैं, जब राम भगवान चौदह साल बाद वापस आए थे।
क्या नाम हो गया?
दिनेश कुमार यादव।
हाँ, कहां से?
हाँ, बनारस से।
अच्छा, यही खास में।
जी जी।
क्या काम करते हैं?
मैं पार्षद, पूर्व पार्षद रहा।
आ!
यार वो अच्छा नहीं लगा, तुम उधर अंदर आ जाओ यार, अरे आ जाओ यार। हाँ यादव जी आप बोलिए।
जब आज राम भगवान पाँच सौ साल बाद हमारे ayodhya में आ रहे हैं तो हम दिवाली क्यों नहीं मनाएंगे?
हाँ हाँ,
दिवाली तो जब चौदह साल बाद आए तो हम लोग दिवाली मनाए, आज तो पाँच सौ साल बाद आ रहे हैं राम भगवान,
और ये जो लोग कह रहे हैं कि साल में दो दो बार दिवाली मनाओगे,
और हम पांच बार मनाएंगे,
आ! और अगर और अगर और अगर यादव जी कहते हैं कि पांच बार मनाएंगे तो समझ लो मनाएंगे फिर। बाकी द्विवेदी जी आप कहें पांच बार तो मैं संदेह है मिश्रा जी कि पांच में कहो एक ही मना पाए, लेकिन अगर याद खड़ा रहो यादव जी अंदर आओ और बाहर कैसे गए, लेकिन बढ़ जाओ, लेकिन अगर यादव जी ने कह दिया है तो कोई संदेह नहीं है मुझे।
क्यों संदेह रहेगा?
आ, जानता हूं मैं, और वो निर्भीकता वो दिखती है।
ये नौ युवाओं का दिवाली है और ये दिवाली में की जय।
गुरुजी कै, रुको, गुरुजी निपटेंगे कैसे, इनसे कैसे निपटेंगे?
नहीं नहीं, इनसे कहाँ निपटने की, कहीं कोई समस्या नहीं है, इनसे निपटना नहीं है, भाई जैसे लोग हैं।
हाँ।
मैं चाहता हूँ देश रोज दीपावली मनाए, देश में बेरोजगारी कम हो जाए, भ्रष्टाचार कम हो जाए, महंगाई कम हो जाए, देश रोज दीपावली मनाए अपने घरों में, ये देश खुशहाल हो, लोगों के बच्चे।
हाँ, हाँ, तो फिर ayodhya वाली से क्यों इतनी नाराजगी है?
कहाँ नाराजगी है ayodhya?
क्योंकि आप लोगों ने कहा कि
आप देखिए, पंद्रह पंद्रह जनवरी को हमारे प्रदेश, सुन लीजिए सुन लीजिए पंद्रह जनवरी को ayodhya जा करके हमारे प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय अजय राय जी, हमारे राष्ट्रीय महासचिव जी जाके सरयू में स्नान करके ayodhya दर्शन किया, हनुमानगढ़ी का दर्शन किया।
अच्छा आप बताइए, आप जा रहे हैं कि नहीं जा रहे?
तो ये ये भारतीय जनता पार्टी, देखिए जब मोदी जी की सरकार बनी तो पांच छह साल इन्होंने सर्टिफिकेट दिया राष्ट्रवाद का, आजकल इनको धर्म का सर्टिफिकेट देने का नशा चढ़ा।
आ, आया, सोचे थे आप आएंगे ही नहीं, आप तो ज्ञानवापी वाला लड़ रहे हैं जी।
जी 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 बताएं।
हाँ, सवाल हमारे पास है ही नहीं, आप ही को बोलना है।
प्रश्न पूछ, देखिए सबसे बड़ी चीज है, देश आज रोटी से ऊपर उठ चुका है। नया रोजगार की कमी है ना रोटी की कमी है।
वो देखिए उधर तो वो खड़े हैं, वो उधर कितने लोग परेशान हैं।
देश
रुको, मुझे मुझे बात कहने दो, आराम से बैठो, बात कहने दो मुझे। हाँ जी, हाँ जी।
देश हमने कहा कि रोटी से ऊपर उठ चुकी है, इस देश को राम चाहिए।